दोस्तों आज का जो वीडियो वो सैमसंग यूज़र के लिए है और काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है अगर आप सैमसंग का डिवाइस यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी जो सिस्टम नोटिफिकेशन है इनको एडिट कैसे करेंगे। ये जो सिस्टम नोटिफिकेशन है ना, इसको एडिट कैसे करेंगे, और ये जो टाइम डेट दिया जाता है, ऊपर टावर का निशान दिया जाता है, टाइम दिया जाता है, इन सभी को आप एडिट कर सकते हैं बहुत ही ईजिली तरीके से, ठीक है। बहुत ही कमाल का आज का वीडियो होने वाला है। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये जो ट्रिक है ना हमारी, ये ऑल वर्जन पे रन मतलब काम करती है। जैसे कि अगर आपके डिवाइस में 2.5 रन कर रहा है, कुल मिला के सीधी बात है, अगर आपके डिवाइस में गुड लॉक एप्लीकेशन वर्क करती है तो ये ट्रिक 100% वर्क करेगी, ठीक है। ये काम कैसे करती है मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ध्यान से देखना। तो सबसे पहले तो आपको गुड लॉक एप्लीकेशन ओपन करनी होगी, ठीक है। ओपन कर दी, फिर क्या करना है, आपने क्विक स्टार वाला ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है, तो यहाँ से इसे आप ऑन कर देंगे, ठीक है। ऑन करने के बाद आप देखते हैं, ठीक है, सबसे नीचे से स्टार्ट करते हैं ओपन क्विक पैनल डायरेक्टली। चलो इसको हम ऑन करते हैं। ऑन कर दिया, इससे क्या होगा, जो आपका नोटिफिकेशन पैनल है वो क्विकली ओपन हो जाएगा। हो गया ना। चलिए इसको मैं बंद करता हूँ, नीचे करूँगा तो आपका आधा ओपन हुआ, फिर दोबारा स्लाइड करेंगे तब पूरा ओपन होगा, ठीक है। लेकिन अगर आप इसको ऑन कर देंगे, ठीक है, तो ऊपर से स्लाइड करेंगे तो एकदम से नीचे को डाउन हो जाएगा पूरा, ठीक है, ठीक है। यहाँ से आप क्विक सेटिंग को बंद भी कर सकते हैं, तो क्विक सेटिंग बंद करेंगे तो आपका नॉर्मल ओपन होगा, ठीक है। अगर आप क्विक सेटिंग को यहाँ से ऑन कर देते हैं तो डायरेक्टली नीचे को ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब ध्यान से देखना, बहुत ही कमाल की यहाँ पे जो है अब वीडियो होने वाला आगे भी बहुत ही कमाल की सेटिंग्स मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों जो नेक्स्ट सेटिंग है ना हमारा शो क्विक बटन ग्रिड, मतलब कि चलिए इसको हम ऑन करते हैं, ठीक है। ऑन कर दिया, नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करते हैं। तो आपने नोटिस किया नहीं किया ना, चलो मैं बंद करके आपको दोबारा दिखाता हूँ। इसको मैं बंद करता हूँ, फिर मैं नोटिफिकेशन नीचे, नीचे करता हूँ। अब आपने नोटिस किया, मतलब कि ग्रिड जो है ना वो बड़ा हो गया है। जैसे कि ये 4 कॉलम का है, ये 5 कॉलम, कॉलम सॉरी कॉलम का हो जाएगा। मैं जैसे कि इसको ऑन करता हूँ, quick button grid to more menu, ठीक है, मोर मेन्यू ओपन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 1 2 3 4 5, मतलब कि जो चीज़ें आपको स्लाइड करने पे थोड़ा टाइम पे मिलती हैं, लेकिन आपको ये जल्दी ही मिल जाएंगे। जैसे स्क्रीन कैप्चर का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, सिक्योर फोल्डर का यहाँ पे ही मिल जाएगा, आपको स्लाइड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपकी ग्रिड जो है यहाँ पे चेंज हो जाएगी, मतलब कि घनी हो जाएगी ग्रिड आपकी। 4 लाइन की होती है, फिर 5 लाइन की यहाँ पे हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट फीचर के बारे में बात करते हैं, show notification by last update. इसको या ऑन करेंगे तो जो नोटिफिकेशन आती है ना उसका टाइम भी आ जाएगा कि लास्ट टाइम आपको कौन सी नोटिफिकेशन कौन से टाइम पे आई थी। ये फीचर यहाँ से आप ऑन कर सकते हैं। जो आपको नोटिफिकेशन आती है ना नीचे को, नीचे तरफ जहाँ नोटिफिकेशन आती है वो लास्ट टाइम के बता देगा कि कब आपके लास्ट टाइम में कब आई थी, ठीक है। ये फीचर भी आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं इस सेटिंग के थ्रू, ठीक है। अब चलते हैं हम क्लॉक सेटिंग में, ठीक है। क्लॉक सेटिंग, तो क्लॉक सेटिंग, क्लॉक आपका ये ऊपर दिखाई दे रहा है, देखिए ये बहुत ही कमाल की सेटिंग होने वाली क्लॉक। मैं इसको यहाँ से हाइड कर दूंगा तो मेरा क्लॉक यहाँ से गायब हो गया, ठीक है। आप यहाँ से अपनी क्लॉक को हाइड भी कर सकते हैं और राइट राइट साइड लेके आ सकते हैं, आपकी क्लॉक यहाँ राइट साइड भी आ गई, ठीक है। और यहाँ पे एक बहुत ही मस्त फीचर है, वो क्या है, ए एम पी एम का। तो मैं यहाँ से ऑन कर दूंगा तो पी एम ए एम आ जाएगा। अभी पी एम है तो यहाँ पे पी एम आ गया है, six three six P M. इससे आपको आसानी होगी कि आप कितना टाइम हुआ है, पी एम है कि ए एम है, ठीक है। तो ये फीचर भी यहाँ से आप ऑन कर सकते हैं। मैं इसको लेफ्ट भी लेके आ सकता हूँ, राइट भी, और हाइड भी कर सकता हूँ टाइम को। अगर आपको लगता है कि टाइम नहीं चाहिए तो आप यहाँ से हाइड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पर राइट पे ही रखता हूँ, टावर वाले आगे आगे, ठीक है। अब हम नेक्स्ट सेटिंग के बारे में यहाँ पे बात करते हैं, वो है विजिबिलिटी ऑफ इंडिकेटर्स आइकन्स, ठीक है। ये बहुत ही कमाल का है। मोबाइल डाटा सिग्नल हाइड हो गया, ठीक है। मोबाइल डाटा सिग्नल को यहाँ से आप हाइड कर सकते हैं। I M S network icon, इसको भी हाइड कर सकते हैं, यहाँ से देख सकते हो, हो गया ना हाइड, यहाँ से वो भी हाइड कर सकते हैं। और यहाँ पे अलार्म वाला ऑप्शन आता है, उसको भी हाइड कर सकते हैं। वॉल्यूम वाला वो बटन आता है, वो भी हाइड कर सकते हैं। यहाँ से एरोप्लेन मोड भी हाइड कर सकते हैं। वाईफाई का सिंबल आता है ना, उसको भी हाइड कर सकते हैं। बैटरी इंडिकेटर, बैटरी इंडिकेटर भी यहाँ से हाइड हो चुका है, तो यहाँ पे आ गया। मैं इसे हाइड कर दूंगा यहाँ से, ठीक है। एन एफ सी वाला ऑप्शन भी हाइड कर सकते हैं, ब्लूटूथ वाला भी हाइड कर सकते हैं, डाटा सेवर वाला, लोकेशन वाला हाइड कर सकते हैं, पावर सेवर वाला, वी पी एन वाला भी आप यहाँ से हाइड कर सकते हैं। आप वी पी एन लगाते हैं तो आपको ऊपर शो होता है वी पी एन, ठीक है। लेकिन यहाँ से आप ऑप्शन इसको ऑफ कर देंगे तो अगर आपके डिवाइस में वी पी एन कनेक्ट होगा तो यहाँ पे शो नहीं होगा, ठीक है आपको। इस तरह आप इन चीज़ों को हाइड कर सकते हैं इस सेटिंग के थ्रू। बाकी अगर आपके डिवाइस में ये वर्क नहीं कर रहा है तो मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए। और अगर आपने जो है गुड लॉक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये था आज का video. So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।